लंबे अर्सी से देखा जा रहा कि मद्ध परदेश, थिसगर और ये रास्तान के अंदर धलित और आदिवासियों पर अत्याचार पहुत हथ तक बढ़ गए हैं और उसमें आदिवासियों को लेकर करके मद्ध परदेश नंबर बन चल रहा है तो रास्तान के अंदर जो जनत मेरे साथ बीएसपी के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट और बड़े नेता इंजिनियर राम जी गौतम है कल भुपाल में मत परदेश में बड़ी रैली है राजभवन तक वो मार्च करेंगे और उसमें उनके जो निशनल कॉडिनेटर हैं आकास अनंद वो भी सामिल हो रहे हैं सर आप लोग भुपाल में कल क्या है सीधे राजभवन आप लोग ने तैय किया है सबसे पहले तो मैं सभी दर्शागुनों को में जैभीम करता हूं और कल नो अगर्स से आदिवासी दिवास है और लंबे अर्शी से देखा जा रहा है कि मद्द परदेश अच्छ गर और य पर हो रहे हात्याचारों को लेकर के पिछों पर हो रहे हात्याचारों को लेकर के और युवा वर्क पर हो रहे हात्याचारों को लेकर के और तमाम जो वहां पर संभीदा में नुक्रियां कर रहे हैं उनको जो नियमित नहीं कर रहे हैं उन समुद्दों को लेकर कर कल बहु तक जाने का भी काम करेगा और साथी एक बड़ा ही एक रथ यात्रा भी हमने निकाली थी मद्धि प्रदेश के इन्दी सकूल लोगों को जागरत करने के लिए करीब असी दिन की रथ यात्रा वहां पर पूरी कर चुके हम और साथी अब नई रथ यात्रा हम लोग 16 अगस्ते रास्तान में निकाल रहे हैं बहुजंत थमाज़ पार्टी के तत्वाधान में सरजन हिताय सरजन सुखाय संकल प्यात्रा और इस यात्रा का उद्देश है कि प्रदेश के अंदर सरजन हिताय और सरजन सुखाय के सिद्दान पर काम हो और निश्ची तोर पर आज अस्तान क मिले और इनों के दोरा जो क्रति के जार है इन से उन्हें आजादी मिले चारों तरफ पूरी तरह से पार्टियां लूट रही है जंता को लूटने काम कर रही है आप देख लिजिए अभी मद्य परदेश के अंदर ही देख लिजिए महाँ भार जिनता पार्टी की शरकार है रास्तान में कांग्रेस की शरकार है और मद्य परदेश के अंदर पटवारी भरती घुटला हुआ उससे पहले एक प्रव्यापाम घुटला भी हुआ था ऐसे पटवारी भरती घुटला हुआ कई प्रिछाएं जो उनकी है निरस्त कर दीया गए हैं कुए प्रिचायों के पेपर लीकर दिया गए हैं और यहां तक एक ही स्कूल से करीब आरफ सो लोग पटवारी बने एक ही परिवारी से करीब धाइस सो लोग पटवारी बने तो यह सब चीज़ें कहीं न कहीं से इसारा करती हैं कि प्रदेश के अंदर अरजक्ता और क्रफशन का एक व्याप्यार चल रहा है तो उन सब करने जा रही है और जिसमें तमाम युवा तमाम पार्टे के कारिकरता लाखों के संख्या में करेंगे और सारी बाते करेंगे लगातार में पूरे से दो महीं धाई महीने तक करकरताओं से मिलूंगा तो का इसकरी में भुपाल में कल 9 अगस्त को है उसके राजस्थान में भी कुछ सुझ लें आप लोगा हाँ बिल्कुल 16 अगस्त से हम लोगं का एक संकल प्यात्रा है सरुजर निताय सुखाय को लेकर के संकल प्यात्रा ह चलेगी और जो विबिन जिनों से होते हुए करीं करीं करींग समय दया है और रात रिस्पराम जोगा किसी घ्र गाउं के अंदर चाहते हैं कि ब्यस्पी से ग्राउंड लेबल से लेकर के जो हमारा जो करता है हाईयर लेबल की जो पोस्ट है वहां तक कभी जो करता है सभी लोग ग्राउंट जुड़े हुए जमीन तो शुरुवात कहां से धौलपूर से जिए ब्लुकुल 16 अगर से धौलपूर में हम परोली और भरतपूर अलवर दो साख सीकर जुन जुनु गंगा नगर हन्मानगर नागोर बीकानेर से होते हुए आहोर जालोर जाकर के फिर भीलवारा और अजमेर से होते हुए वापस 29 सावी को जहपन के जाएगा दोनों कारकरमों में शुरुवात राध शुरो जैपूर में भी आकासडी साहथने में और नहीं कहा भी है कि वहां पर हम लोग गारियों में आगे कितरा मोमिन करें कि लंबा सफर है लंबा सफर को इतने सौर्ट टाइम हैं हम लोग पूरा नहीं कर सकते हैं तो यह जो प्रला प्लान किया गया हुआ तिलंगाना भी आप देख रहे हैं तिलंगाना में आरेस परवीन पीज़े दो साल से लगता है घर ही नहीं गया है क्या वह स्टेटजी आप लोग लग रहा है कि ज्यादा बेहतर है जिस तरह से उन्होंने तिलंगाना में बीएस पी को इदम लीड भून का में ख़ड़ा कर बिल्कुल तिलंगाना के इंदराज बीएस पी बहुत नाकत के साथ में आगे बढ़ रही है और बड़ी उम्मीदे हैं कारकरताओं ने पुरे जी जान से मेहनत पे लगे हुए हैं और सारे लोग काम कर रहे हैं हमारे जो प्रदेश सद्धिक जी है आरस प्रविन कमारत जी रिटारड आईपियस बोवी पुरे सिद्धत के साथ ने पुरी मेहनत के साथ में लगे हुए हैं उन्हों इस अंकल प्लिया हुआ है कि हम यहां पर बहुजनों का जो बहुजनत माच पार्टी है उसका राज यहां पर साफ़त कर रहेंगे बहां जी रोज किसी ने किसी रा में चर्चा भी हुए कि उन्होंने का कि पावर और बैलेंस करेंगे हम इस बार खासकर जो चार राज्यों का विधान सवाचुनावे राजस्तान चतिसगर मतपरदेस और तेलंगाना इसके क्या संकेत हैं लोग इसके अनुमान लगा रहें कोई कह रहें वो प्री पोल एला क्या है मतलब यह पावर और बैलेंस का चुनाओं के बाद ही कोई गटबंदन की बात होगी पावर और बैलेंस का मतलब ही हो गया कि चुनाओं के बाद क्योंकि चुनाओं से पहले कोई पावर आती नहीं है जब बीएस पी बैलेंसिंग पावर बनेगी कि बिना बीएस पी पर हम सरकार में सामिल होंगे, अपने लोगों को पावर दिलवाने का काम करेंगे, ताकि वो जनहित में जा करके जनहित के लिए गरीबों के लिए काम कर सकें, बिना पावर के काम नहीं कर पाते हैं, तो ये पावर दिलाने का हम लोगों पुरा-पुरा प्रयाज करेंगे इस और उसी करी में 9 अगस्त को जो की इंजिनियस डे भी है पुरी दुनिया में जिसको आदिवासी दिवस के रूपे मना जाता है कल वो भुपाल में मत पर्देश की राधानी भुपाल में पैदल मार्च कर राजभवन तक जाएंगे और उसके बाद जैसे आपको इंजिनियर सरको पर उतर रही है और चार राज़यों में चुनाओ है मैं फिर कह रहा हूँ अगर आप कैडर वेस पार्टी के लिहास से देखेंगे कारकरता के लिहास से देखेंगे तो बी एस पी इस देश में अभी भी सबसे बड़ी कैडर वेस पार्टी है और उसके बगएर किसी भ दिगर सकता है, बन नहीं सकता है आप लोग पुरी बाचीत पर अपनी परत्किरिया जोर दीजे आपकी परत्किरिया बहुत जरूरी है क्यारान तोहीद के साथ श्रम्भू कुमार सिंग निसनल दस्तक दिल ले निसनल दस्तक की आप से गुजारिस है कि एगर इसको बचाना चाहते है तो निसनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दवाये फिर बेल आइकन की घंटी दवाये निसनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेर करे, लाइक करे, कमेंट जरूर करे